नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप लोग सब देखे होंगे Income Tax के due date extension हो चुकी है, लेकिन अभी भी टैक्स पेयर के मन में कंफ्यूजन आ रही है कि जब वो लोग रिटर्न फाइलिंग कर रहे हैं तो उन लोग को late fee Fine देना पड़ रही है। एक्चुअली CBDT के तरफ से जो सर्कुलर इशू की गई है और पहले जो सर्कुलर इशू की गई थी, इसमें क्या डिफरेंस है। जो ITR due date extension हुई है वो किन लोगों पर में एप्लीकेबल है। ठीक है दोस्तों, आइए आसान भाषा में इसको समझते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, CBDT के तरफ से 9 सितंबर 2021 को एक नोटिस इश्यू की गई थी, जिसमें लिखा हुआ है extension of timelines for filing of income tax return and various report of audit for the assessment year 21-22। ये सर्कुलर नंबर देखिए 17 2021 सबसे ये नोटिस आ गई थी Income Tax तरफ से, जिसमें 6 पॉइंट मेंशन की गई है। और इसमें देखिए जो कि CBDT तरफ से 11 जनवरी 2022 को इश्यू की गई थी, सर्कुलर नंबर 1 2022 सबसे। सब्जेक्ट देखिए क्या लिखा हुआ है इसमें, extension of timelines for filing of income tax returns and various reports of audit for the assessment year 21-22। वही है सब्जेक्ट एक ही है। देखिए इसमें जो 9 सितंबर 2021 को इश्यू की गई थी नोटिस, इसमें जो सब्जेक्ट जो लिखा हुआ है, इसमें भी जो 11 जनवरी को जो नोटिस इशू की गई थी इसमें भी वही सब्जेक्ट है। लेकिन वो इसमें देखिए इस नोटिस में 5 पॉइंट सिर्फ मेंशन किया गया है, लेकिन इसमें 6 पॉइंट मेंशन की गई है। ठीक है दोस्तों, ये पूरा समरी को हम एक ठो टेबल में बना दिए हैं। आप इस टेबल से आप देख पा रहे होंगे, आपका जो कन्फ्यूजन आ रहा है आपको इसमें आपका कन्फ्यूजन दूर हो सकती है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों CBDT ने due date extension को लेके जो भी नोटिस इशू की थी आसानी भाषा में आप लोगों को समझाने के लिए कोशिश करूंगा। ठीक है दोस्तों, आप लास्ट तक बने रहिए, आपका मन में जो भी कंफ्यूजन आ रही है वो क्लियर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इस टेबल में लेफ्ट साइड में types of compliance for assessment year 21-22 और राइट साइड में ओरिजिनल ड्यू डेट और extension due date. ठीक है, पहले समझते हैं टैक्स Audit रिपोर्ट की ड्यू डेट के बारे में। टैक्स Audit रिपोर्ट की ओरिजिनल ड्यू डेट है 30 सितंबर 2021, लेकिन उसके बाद CBDT ने दे दी extension, जो कि सर्कुलर नंबर 9 2021 सबसे। इसमें ड्यू डेट बढ़ाकर 31 अक्टूबर की थी और उसके बाद extension हुई 15 जनवरी 2022 को, सर्कुलर नंबर 17 2021 सबसे। ठीक है दोस्तों, फाइनली उसका जो ड्यू डेट है फॉर असेसमेंट ईयर 21-22 के लिए 15 फरवरी 2022, ये हुई टैक्स Audit रिपोर्ट की ड्यू डेट। ठीक है।
उसके बाद देखिए ट्रांसफ़र ऑफ प्राइसिंग रिपोर्ट की ड्यू डेट के बारे में। उसका जो ओरिजिनल ड्यू डेट है वो है 31 अक्टूबर 2021 है। उसके बाद CBDT ने उसको बढ़ाकर 30 नवंबर 2021 कर दी थी। उसके बाद फिर हुई Date Extension जो कि 31 जनवरी 2022 थी। अभी उसको बढ़ाकर 15 फरवरी 2022 कर दी है, जो कि उसका जो लास्ट ड्यू डेट है। ठीक है, ये है ट्रांसफर ऑफ प्राइसिंग की रिपोर्ट की ड्यू डेट। उसके बाद देखिए transfer of pricing under section 92 E by accountant जो लिखा हुआ है, यहाँ पे इन लोग के लिए एप्लीकेबल होते हैं जिन लोग ट्रांसफर ऑफ प्राइसिंग 92 ई सबसे जो लोग इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन या डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन करते हैं, उसका जो ओरिजिनल ड्यू डेट है वो है 31 अक्टूबर 2021 थी। उसके बाद उसको बढ़ाकर 30 नवंबर 2021 कर दी, फिर Date Extension कर दी 31 जनवरी 2022 को। उसके बाद उसका जो फाइनल अभी जो ड्यू डेट है वो है 15 फरवरी 2022। ठीक है दोस्तों, ये थी तीन तरह का रिपोर्ट की ड्यू डेट। उसके बाद देखिए जिन लोगों ने रिपोर्ट Income Tax में अपलोड करते हैं उन लोग को Income Tax Return भरना पड़ता है। पहले देखिए जिन लोगों ने टैक्स Audit रिपोर्ट अपलोड करते हैं उन लोग को भी Income Tax Return भरना पड़ता है। तो टैक्स Audit रिटर्न की जो ओरिजिनल ड्यू डेट है वो है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर। उसके बाद CBDT ने उसको बढ़ाकर 30 नवंबर कर दी थी। फिर Date Extension हुई 15 फरवरी को। उसके बाद फाइनल जो ड्यू डेट है वो है 15 मार्च। ठीक है, उसके बाद आप अपना जो Audit का रिटर्न है उसको नहीं भर पाओगे। ठीक है, सिमिलरली जिन लोगों ने ट्रांसफर प्राइसिंग रिपोर्ट अपलोड करते हैं उन लोगों को भी ITR भरना पड़ता है। ट्रांसफर प्राइस रिटर्न की ओरिजिनल जो ड्यू डेट है वो है 30 नवंबर, बट CBDT ने उसको एक्सटेंशन करके थर्टी फर्स्ट दिसंबर कर दी थी सर्कुलर नंबर 9 2021 हिसाब से। फिर डेट, Date Extension हुई 28 फरवरी तक, बट CBDT ने कोरोना और टेक्निकल ग्लिचेस वजह से उसको बढ़ाकर फाइनली 15 मार्च तक कर दी है। ठीक है, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट यह बनता है क्योंकि काफ़ी टैक्स पेयर ने कंफ्यूजन इस पॉइंट में ही होते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है non Audit ITR की जो ड्यू डेट है ओरिजिनल ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई, बट CBDT ने उसको बढ़ाकर 30 सितंबर कर दी थी और फाइनली CBDT ने उसको बढ़ाकर थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ही कर दी थी। ठीक है, उसके बाद उसका जो ड्यू डेट है वो एक्सटेंशन नहीं हुई। सिमिलरली बिलेटेड और रिवाइज रिटर्न की जो ड्यू डेट है वो है थर्टी फर्स्ट मार्च तक, उसके बाद ये चेंज नहीं हुई। ठीक है, फाइनली हम लोग कंक्लूजन में पहुंचते हैं कि सिर्फ Audit वालों की due date extension हुई है और non Audit वालों की due date extension नहीं हुई है, तो उन लोग को late fee के साथ आईटीआर भरना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अगर कुछ भी कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट करके हम लोग को बता सकते हैं। ठीक है, thank you.